दोस्तों, हमने हर किस्म के नीश यानी स्किल सेट को लेके बिडिंग कर ली। Graphic designing, web development, engineering, so and so forth, सब बेसिक का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रीमलाइंड मेन स्ट्रीम में जो नीशेज हैं, जो स्किल्स हैं, उनके बारे में हमने बात कर ली। अब मैं बिड करने जा रहा हूँ एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए, और ये उन लोगों के लिए जिनका कोई स्किल सेट नहीं है, जो किसी पर्टिकुलर स्किल में महारत नहीं रखते, बट वो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज तो ऑफर कर सकते हैं ना। एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज किस तरीके की होती हैं, किस तरह की होती हैं, आए स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पे देख रहे हो, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सेक्रेटेरियल जॉब जो है वो सिलेक्ट की हुई है। लेफ्ट साइड पे administrative and secretarial, and then on the right hand side you see different projects. Data entry है, simple data entry work. So data entry का जो काम है वो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में आता है। वर्चुअल असिस्टेंट, कि अगर आप घर बैठे किसी की साइट के लिए वर्चुअल असिस्टेंस दे सकते हैं। एक्सेल, पावर पॉइंट डॉक्यूमेंट चेंजेस, के अगर किसी की को एक्सेल या पावर पॉइंट है और उसमें कुछ चेंजेस करनी है, that is where you come into play. Research captcha online workers के अगर आपकी साइट पे कैप्चा फॉर्म लगाना है तो that is where you know administrative services come into play. Executive assistant, कि आप अपने कारोबार के लिए किसी को फ़ोन और, uh, मीटिंग स्केड्यूल करने के लिए रखते हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, एडमिन से रिलेटेड काम, ग्रेग साहब यूनाइटेड स्टेट्स के verified profile. Work PDF docs to be created in 4 hours. I wanted to bid on this project but right side पे लिखा हुआ है अवॉर्डेड, वरना ये बड़ा मज़ेदार project था, कैनेडियन था, इसने पच्चीस हज़ार डॉलर ऑलरेडी पे किए हैं और वेरीफाइड प्रोफाइल है, और पीडीएफ डॉक्यूमेंट जो हैं वो जनाब आधे घंटे में बन जाती हैं, 4 घंटे तो बहुत दूर की बात। Administrative services typically admin related work होते हैं, चाहे वो एग्जीक्यूटिव एडमिनिस्ट्रेटिव हों, चाहे वो, अ, किसी भी तरीके के हों। Medical transcription actually also falls inside administrative services. Same goes for purchasing rep, कि अगर वो किसी मुल्क से ख़रीद के, अ, फिर शिप कर दे, वो भी एडमिन जॉब है। So administrative services do not require any particular skill. आपको सिर्फ, अ, data entry, key punching, Microsoft Word, PowerPoint, good communication, अगर आपने फ़ोन उठाना है या आप, अ, किसी साइट की जो है वर्चुअल असिस्टेंट बन जाएं या किसी साइट का सेक्रेटरी बन जाएं, तो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एक्चुअली यही होते हैं जिसमें पर्सनल असिस्टेंस होती है, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंस होती है और, अ, सो एंड सो फोर्थ। आइए एक project को देखते हैं जिसमें पर्सनल असिस्टेंस, अ, हेडिंग है और इसको मैं न्यू टैब में खोल रहा हूँ। रिमेंबर द प्रोसेस, जो भी प्रोजेक्ट्स पसंद आए सारे न्यू टैब्स हैं और फिर आखिर में उनको एनालाइज करें कौन सा बेहतर है कौन सा बेहतर नहीं है। This guy is actually looking for personal assistant to work daily and to manage certain task. और जनाब ये 4 घंटे अ डे की बात है, बड़ा बेहतरीन project लग रहा है। और दूसरी बात, ये पहली दफ़ा है कि मेरी रियल टाइम Bidding में मैं सऊदीया का क्लाइंट ले रहा हूँ, तो सऊदीया के क्लाइंट के लिए मेरा क्लोजिंग क्या होगा उस पर गौर कीजिएगा। मैंने प्लेस होल्डर बिड कर दी।
एम्प्लॉयर को फिगर आउट करने देते हैं कि मैं प्राइस क्या रखूँगा। अब मैं जा रहा हूँ और अपनी कोट लिख रहा हूँ जिस पे मैं उनको ज़ाहिर सलाम दुआ कर रहा हूँ, शुक्रिया अदा करूँगा कि भाई आपने मेरा project देखा और आपने अपना टाइम निकाला, कीमती वक्त निकाला कि मेरा project आप पढ़ रहे हैं out of so many bids. इस क्लाइंट को ऑलरेडी जो है वो 50 प्लस कोट्स मिल चुके हैं। So I am late but that's fine, it's okay. अभी तो मैं सिर्फ सिखाने के लिए कर रहा हूँ। वैसे अगर 50 प्लस कोट्स होते तो मैं कभी भी बिड ना करूँ, क्योंकि ज़ाहिर है मेरी बिड ज़ाया हो रही है, दिन के वक्त बिड कर रहा हूँ, कोई जवाब नहीं देता। बट ये चूँकि सऊदीया का क्लाइंट है, कोई हार्म नहीं है अपनी लक ट्राई करने में। इनको मैं ये कह रहा हूँ कि जनाब I would like to offer my services for managing your projects daily, I understand you are looking for 4 hours work daily. यहाँ पे मैं पहले लिखने लगा था मंडे टू फ्राइडे, पे मैंने सोचा नहीं, सवाल बनता है, इन भाई साहब से सवाल पूछते हैं और इनको कन्विंस करते हैं, इनको फोर्स करते हैं कि मेरे सवाल का ये जवाब लिखें। तो मैंने पूछा कि जनाब I have a question, क्या ये जॉब जो है वो मंडे टू फ्राइडे है कि ये ओवर द वीकेंड भी है? देखो मैंने सवाल पूछ लिया, अब ये कम अज़ कम इस सवाल का जवाब तो देंगे ना पीएमबी खोल के। अगर project फ्रेश होता तो कोई हर्ज नहीं था कि ये वक्त ही यू नो टाइमली मैं इस पर बिड करता, but it's okay, at least the idea is to give you a feeling कि एक project पे कितनी अप्रोचेज हो सकती हैं एज अ बिजनेस डेवलपर। तो जनाब मैंने जब उनसे वीकेंड का भी सवाल पूछ लिया, उसके बाद मैंने कहा पीएमबी खोल लीजिए हजूर, ताकि हम इस अपॉर्चुनिटी को डिस्कस कर लें और हम इकट्ठे काम कर लें। और उसके बाद मैं क्लोजिंग पे जा रहा हूँ। क्लोजिंग में आप गौर कीजिएगा कि अब तक मैंने Pakistan का नाम नहीं लिखा, मैं हमेशा अपना नाम लिखता था, मैंने अपनी डेजिग्नेशन भी नहीं लिखी, लिखता हूँ बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स पे, पर चूँकि इत्तेफाक नहीं हुआ किसी बड़े project पे आपके सामने रियल टाइम Bidding करने का, तो मैंने जनाब अपनी डेजिग्नेशन नहीं लिखी, वरना मैं लिखता हूँ सीईओ। तो मैंने शुक्रिया अदा किया, अपना नाम लिखा, अपना ईमेल एड्रेस लिखा, अपना यूआरएल लिखा इन्फॉर्मेस डॉट कॉम, और Pakistan का नाम आखिर में लिख लिया। सऊदीया से इसका ताल्लुक है, एन मुमकिन है कि ये पाकिस्तानी के साथ सऊदी अरेबिया में काम करते रहे हों, तो एन मुमकिन है ये मेरी कोट देख के खुश हो जाएं। आखिर में जब मैंने सारी बिड एक दफ़ा दोबारा पढ़ ली, अप्लाई का बटन क्लिक करूँगा। अप्लाई का बटन क्लिक करने के बाद 2-3 सेकंड्स में मेरी बिड पोस्ट हो जाएगी और सऊदी अरेबिया पहुंच गई। ये थी Administrative job। याद रखिएगा कॉपी पेस्ट नहीं करना मेरे बिड टेम्पलेट को, come up with your own innovative idea. Canned responses ज़्यादा देर नहीं चलते, इनोवेटिव आइडियाज़ चलते हैं।